Hello friends, welcome to my YouTube channel. तो आज के इस वीडियो में मैं आपको दिखाने वाली हूँ कि आप खुद से घर पे अपने पर्दों को कैसे ठीक कर सकते हैं। तो ये जो यहाँ पे आप मेरा पर्दा देख रहे हैं, इस पर्दे को आपने मेरे बहुत सी वीडियोस में देखा हुआ होगा, बैकग्राउंड में आपको बहुत बार ये पर्दा दिखाई दिया होगा। तो मैं यहाँ पे आपको दिखाती हूँ इसका पीछे वाला पोर्शन, जहाँ की आप रिंग्स लगाई रहती हैं। देखिए वहाँ पे एकदम ये धोने से ना कुछ समय के बाद फट जाता है। तो इसको हम कैसे घर पे ठीक कर सकते हैं, हम खुद से ही इसको ठीक कर सकते हैं, तो वो मैं आपको दिखाऊंगी कि आपको कैसे करना है। तो सबसे पहले हमको ये जो वाइट वाला पोर्शन है, इसको हमको वाइट वाली पट्टी को निकाल के अलग कर देना है। और जब आप इसको निकालेंगे तो उसके साथ साथ जो रिंग्स हैं वो भी बाहर निकल जाती हैं। तो ये आसानी से आप इनको बाहर निकाल देंगे और बाहर निकालने के बाद रिंग्स को भी अलग कर लेंगे। और अब देखिए जब पूरा पट्टी पीछे का निकाल दिया मैंने, तो अब ये पर्दा हमारा कैसा हो गया है। तो अभी मैं आपको बता दूं कि इस पर्दे में टोटली एट रिंग्स बने हुए होते हैं। और ये जो आप पट्टी देख रहे हैं ना, इसे मैंने मार्केट से ख़रीदा था। ये बीस रुपए की पट्टी है। एक पर्दे का आपको बीस रुपया देना पड़ता है और आठ रिंग्स के लिए गोले बने हुए होते हैं। तो आप इसको किसी भी जहाँ पे पर्दे मिलते हैं या बेडशीट वगैरह मिलती हैं, वहाँ से आप इसको परचेज़ कर सकते हैं। तो सबसे पहले आप अपने पर्दे को अच्छे से कहीं फर्श पे बिछा लीजिए और उसके ऊपर ये जो आपने पट्टी खरीदी है वाइट वाली, इसको उसके ऊपर रखिए। ऐसा होता है कि जो हमारे पर्दे होते हैं और जो हमको मार्केट में पट्टी मिलती है, दोनों के गोले आपस में मैच नहीं हो पाते हैं। तो अगर आपने जो ख़रीदा है पट्टी अगर मैच हो गया तो अच्छी बात है, और अगर मैच नहीं होता है तो उसके लिए हमको क्या करना है वो मैं आपको यहाँ पे दिखाऊंगी। तो आपको ये दोनों पहली पट्टी को पट्टी को जहाँ से लगाना है वहाँ पे आप उसको रख लीजिए गोले के साथ, और फिर दूसरे वाले गोले पे हाथ को रख के और जो एक्स्ट्रा वाला जो पोर्शन है उस पे आपको निशान लगा देना है स्केच की मदद से, या जो भी आपके पास पेंसिल उपलब्ध हो उसी से। और इसी तरह करते हुए देखिए मैंने वहाँ पे जो एक्स्ट्रा जो पट्टी थी उसमें एक सिलाई लगा दी है। या तो आप एक एक करते हुए जितना भी एक एक गोला नापते हुए जो बीच में एक्स्ट्रा है उसमें सिलाई लगाइए, या तो आप एक ही बार पूरी मार्किंग कर लीजिए और मार्किंग करने के बाद आप एक ही बार सिलाई करिए हर जगह का। तो आप दोनों ऑप्शन से इसको कर सकते हैं। तो ये आप पे डिपेंड करता है कि आप कैसे करते हो। तो मैंने ये देखिए पहले निशान लगा लिया है और उसके बाद मैं अब ये सारे जहाँ जहाँ मैंने निशान लगाया है वहाँ वहाँ मैं सिलाई लगा लूँगी। तो अब मैंने जहाँ जहाँ निशान लगाया था वहाँ वहाँ सिलाई लगा दी है। और अब इस पट्टी को हमको उल्टा करके अच्छे से यहाँ पे पहले आप प्रेस कर लीजिए और प्रेस करने के बाद आपको इस पट्टी को उल्टा करके और पर्दे के ऊपर अच्छे से बिछा देना है। आप चाहें तो हल्का सा इसको प्रेस भी कर सकते हैं। और अब मैं यहाँ पे दिखा दूँ आपको कि आपको रिंग्स को अलग कर लेना है और रिंग्स को अलग करने के बाद आपको जो पर्दे हैं उस पट्टी और जो पर्दे का कपड़ा है उन दोनों के बीच में आपको रिंग्स को लगा लेना है। इसमें भी आप चाहें तो पहले सिलाई लगा सकते हैं ऊपर नीचे, लेकिन मुझे ये रिंग्स पहले लगा के उसके बाद सिलाई करने में ज़्यादा कंफर्टेबल लगता है। तो मैं एक एक करके सारी रिंग्स को अच्छे से बैठा दूँगी और उसके बाद मैं ऊपर नीचे सिलाई लगाऊँगी। तो यहाँ पे देखिए मैंने सारी रिंग्स को अच्छे से बैठा दिया है। और अब मैं ऊपर की तरफ सबसे पहले जो ऊपर वाला पोर्शन है वहाँ पे पूरी सिलाई लगा दूँगी। और अब ऊपर की तरफ सिलाई लगाने के बाद अब जो नीचे सिलाई लगानी है वो मैं अंदर की तरफ से लगाऊंगी। और अब मैंने यहाँ पे दोनों तरफ से सिलाई लगा दी। देखिए मेरे पर्दे एकदम अच्छे से तैयार हो गया है, अब लग ही नहीं रहा है कि कहीं से फटा हुआ है और रिंग्स भी अच्छे से बैठ गई हैं। तो आप भी ऐसे ही अपने घर पे अपने पर्दों को मात्र बीस रुपए में और थोड़ी सी मेहनत से खुद ही ठीक कर सकते हो। तो अभी मैंने पर्दे भी लगा दिए हैं। तो I hope friends आपको मेरा आज का वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको मेरा आज का वीडियो पसंद आया होगा तो प्लीज़ लाइक करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। Thank you and bye bye.